बच्चा लोग मैम तो आई नहीं, मैम की गाड़ी तो ट्रैफिक में फंसी हुई है।
अब कौन लेगा लेक्चर हिमाद्री मैम का? हिमाद्री मैम का लेक्चर कौन लेगा? अरे अंकित दादा कौन लेगा लेक्चर ये तो बताओ। अंकित दादा तो खुद ढूंढ रहे हिमाद्री मैम को। बच्चा लोगों को दिख रही हूँ क्या मैं? नहीं, बच्चा लोग तो नहीं दिख रही है। अंकित दादा झूठ बोल रहे थे, मगर सच में आज मैं लेट हो गई, आज मैं फिर लेट हो गई। ऐसे कैसे चलेगा हिमाद्री मैम, एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप लेट हो गए तो कैसे होगा? अरे रे रे, अभी भी गाड़ी ट्रैफिक में ही फंसी है बच्चा लोग, क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं। फाइनली आ गई मैं तुम लोगों के पास। हिमाद्री मैम की गाड़ी फंस गई थी ट्रैफिक में, है ना। तो अंकित दादा स्टार्ट करें क्या आज का लेक्चर? अंकित दादा ने तो ऐसा थम्स अप करके दिखा दिया कि कर देते हैं स्टार्ट। तो भाई कैसे हो बच्चा लोग, जरा कमेंट्स में बता दो क्या कर रहे थे तुम आज, सब बढ़िया चंगा? हम्म, जल्दी जल्दी बता दो जरा कमेंट्स में कि हाँ कैसा चल रहा है। रिप्रोडक्शन इन plants तो समझ आ गया, दूसरा भी चैप्टर आने वाला है तुम्हारे फाइनल्स में, रिप्रोडक्शन इन plants. तो चले भैया स्टार्ट करें क्या? मगर transportation इन एनिमल्स और plants हम पढ़ने वाले हैं, रिप्रोडक्शन हम पढ़ चुके हैं इन plants में, है ना। अब transportation क्या होता है? हिमाद्री मैम की अभी गाड़ी फंस गई थी, है ना। मतलब मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट मैं कह सकती हूँ क्या कि if a object is travelling from one place to another, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? transportation बोलते हैं। क्यों बच्चा लोग जरा जल्दी जल्दी बताओ कि उसी को बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं, जल्दी जल्दी बताओ फटाफट, है ना। तो हाँ मैम उसी को तो बोलते हैं। तो चलो फिर transportation में देख लेते हैं कि भैया एनिमल्स में और plants में कैसे होता है। अब भैया रिवीजन क्लास है, हाँ तो मुझे पता है मेरे बच्चे लोग बहुत स्मार्ट हैं, उनको सब आता है, तो ज़रा कमेंट्स में बताते रहा करो मेरे साथ, और पता है बातें करा करो, क्योंकि इसके बाद क्या होता है तुम्हारे कमेंट्स पढ़ती हूँ और फिर मुझे अच्छा लगता है और फिर मैं उसको रिप्लाई भी करती हूँ, ठीक है। तो भाई कमेंट्स में मुझसे बात बात करा करो। चले फिर टॉपिक टू बी कवर देख ले कि भैया आज तो transportation क्या होता है, और दूसरा ब्लड क्या है, ब्लड क्या बला है, ठीक है, ब्लड क्या बला है और उसके कंपोनेंट्स क्या है, ये भी देख लेते हैं आज। छोटा सा चैप्टर है, छोटू सा छोटू सा आज लेक्चर है मेरा। अरे रे रे, हैरी पॉटर की गाड़ी, काश ऐसी गाड़ी बनने लग जाए जो हवा में उड़े, तो ट्रैफिक होगा क्या? नहीं, मगर एयर पोल्यूशन बहुत हो जाएगा मैम, है ना।
भाई इससे तो हैरी पॉटर याद आ रही है, है ना? किस किस को हैरी पॉटर पसंद है? मेरे को तो बहुत पसंद थी, वो जैसा स्टिक निकाल के छ, छ, छ कर देते थे। मगर मैम ये हम यहाँ क्यों डिस्कस कर रहे हैं? जैसे ही हमें कहीं जाने के लिए कोई मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, कार, स्कूटी, बाइक, है ना, सेम एज इट इज, जैसे ये इसने मैजिकल डोर वैसा यूं करके मैजिकल डोर निकाल के, अरे मैं तो हुई डोरेमोन मैम, मेरे पास तो एनीवेयर डोर रहता ही है, है ना मैम। फिर आप वो यूज़ क्यों नहीं करते हो? क्योंकि वो स्पेशल केसेस में मैं यूज़ कर सकती हूँ। ठीक है, चले आगे बढ़े। वही अब हैरी पॉटर के पास तो झाड़ू थी, ठीक है, but what we have, animals के पास क्या है, plants के पास क्या है, what is their mean of transport, है ना। अब भैया एक बात बताओ कि ऐसा तो नहीं बोलता ना ब्रेन, हेलो मुझे न्यूट्रिएंट की ज़रूरत है, ज़रा एक पाव भिजवा दो ज़रा, ऐसे तो ब्रेन नहीं बोलता है। या ऐसे तो हेलो स्टमक बोल रहा है, हेलो मेरे पास यहाँ पे बहुत ज़्यादा मेटाबॉलिक वेस्ट हो गया इकट्ठा, ज़रा ले जाओ। ऐसा आईफोन होता है क्या इन सब के पास? अंदर कोई आईफोन है हमारी बॉडी के? नहीं भैया, आईफोन तो नहीं है। तो भाई क्या चीज़ है, what is the mean of transport in the body? क्योंकि हर एक बॉडी में क्या है, थाउजेंड ट्रिलियंस ऑफ सेल्स है, और उनको क्या चाहिए होता है, उन्हें न्यूट्रिएंट्स भी चाहिए, उन्हें ऑक्सीजन भी चाहिए, उनको एक्सक्रीशन, एक्सक्रीटरी वे भी चाहिए ताकि वो अपना मेटाबॉलिक वेस्ट बाहर निकाल पाए, है ना। अभी मैम मेटाबॉलिक वेस्ट क्या है? मेटाबॉलिक वेस्ट होता है बेटा जो आपकी बॉडी के सेल्स बनाते हैं, जिसे हम नाइट्रोजनस वेस्ट भी बोलते हैं, जैसे यूरिया, यूरिक एसिड, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, एक्सक्रीटरी वेस्ट बोलते हैं। तो अगर मैं बात बोलूं कि एनिमल्स में कैसे होता है transportation, बाय द प्रोसेस और by the method of human circulatory system और by the circulatory system. Humans में तो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम, और वैसे एनिमल्स के पास क्या होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। ठीक है, यहाँ तक बात समझ आई। अब ज-, अब अगर हम लोग देख लेते हैं कि ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या-क्या है। ठीक है, तो भाई यहाँ पे मुझे दिख रही है एक बॉडी और उसमें बहुत सारी ट्यूब्स दिख रही हैं। ठीक, अब हमारी बॉडी में कितने सारे ऑर्गन्स हैं और ऑर्गन्स की में कितने सारे सेल्स हैं, उन सबको क्या चाहिए होता है, उन सबको भैया न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं मैम, ऑक्सीजन चाहिए होती है, किसी में हार्मोन्स रिलीज करने पड़ते हैं, है ना। तो भाई मेरे पास इन ब्लड वेसल्स में क्या दौड़ रहा है, हमारी, हमारी ब्लड वेसल्स में क्या रन कर रहा है, what is the mean of transport here, write it down, that is your blood. क्या है? ब्लड।
अब ब्लड किसमें फ्लो कर रहा है? What is this tube like structure? अरे भाई ब्लड वेसल्स। सो भाई क्या मैं बोल सकती हूँ यहाँ पे कि plants में आ गया ये तो। transportation क्या है? Movement of, movement of materials, movement of material from one point to another. ये बोल सकती हूँ कि मैं नहीं बोल सकती? जल्दी बताओ, है ना? ये तो मैं बोल ही सकती हूँ। तो भैया ये तो क्या हो गया, transportation हो गया। अब अगर मैं एनिमल्स में बात करूं कि ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करूं मैं, तो भाई यहाँ पे किसकी जरूरत है? जैसे पहली बात तो हमें किसकी जरूरत है? ब्लड की। दूसरा हमें जरूरत है ब्लड वेसल्स की। बट एक बात बताओ बच्चा लोग, ब्लड और ब्लड वेसल्स तो मुझे समझ आता है, ठीक है, ब्लड और ब्लड वेसल्स दोनों मुझे समझ आते हैं, ब्लड और ब्लड वेसल्स मुझे दोनों समझ आते हैं, मगर एक बात बताओ, अगर हमारी बॉडी में ये ब्लड ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, मतलब व्हाट इज दैट फोर्स? अब अगर मुझे ब्लड की ज़रूरत है ब्रेन में, ठीक है, तो या मुझे, अ, ब्लड की ज़रूरत है एंकल में, है ना, तो अब क्या होगा? क्या ब्लड के पीछे हम लोग क्या धक्का मारते हैं, या व्हाट इज दैट फोर्स? और अगर एक ऐसा कोई ऑर्गन है जो इन्हें पंप करने में हेल्प करता है, तो ऐसा कौन सा पंपिंग ऑर्गन है? हाँ मैम, हमने पढ़ा तो था लेक्चर में, याद सा भी आ रहा है, हार्ट भैया, हार्ट। तो क्या हो गया तीसरा कंपोनेंट हमारा? दिल। दिल दे चुके सनम वाला दिल, वो वाला हार्ट नहीं बेटा, बायोलॉजिकल हार्ट, ठीक है, वैसा भी हार्ट टूटता है, but this is a biological heart, है ना बच्चा लोग। तो भाई हमारे पास क्या क्या जरूरत हो गई? ब्लड की जरूरत हो गई, ब्लड वेसल्स की जरूरत हो गई और हार्ट की जरूरत हो गई। तो ये तो क्या बना लिया? सर्कुलेटरी सिस्टम बना लिया, किसमें? एनिमल्स में। अब जरा plants का देख लेते हैं, किसका देख लेते हैं? plants का देख लेते हैं। plants में भी तो क्या होता है, अब plants में क्या, अब वो ट्री इतना लंबा है, ठीक है, अब सपोज करो यहाँ पे बहुत बड़ा ट्री है, बहुत बड़ा ट्री है, ठीक है, ये ऐसा ट्री, ट्री बना लो ऐसे, बहुत बड़ा है, बहुत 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 बड़ा ये है ना। अब यहाँ पे क्या है, नीचे उसके रूट्स आ गई है ना, मगर खाना तो सबको चाहिए, तो भाई अब खाना तो बन रहा है लीफ में, मगर रूट को भी तो चाहिए, नीचे वाली ब्रांचेस को भी चाहिए, स्टेम को भी चाहिए। तो हाँ, व्हाट इज देयर? अब वहां पे क्या ब्लड वेसल्स है? नहीं बेटा, वहां पे कॉम्प्लेक्स टिश्यूज होते हैं। plants में दो कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू होते हैं, ठीक है। क्या होता है उसमें? कॉम्प्लेक्स टिश्यूज होते हैं। और उन कॉम्प्लेक्स टिश्यूज का नाम क्या है बेटा, जल्दी बता दो। Xylem, xylem and phloem, and phloem, xylem and phloem यही है। इसे हम जाइलम बोलते हैं। जाइलम क्या करता है भैया? कंडक्शन ऑफ वाटर करता है। क्या करता है? Conduction of water ma'am, conduction of water, ठीक है, कंडक्शन ऑफ वाटर करता है जाइलम। और फ्लोएम क्या करता है बेटा? फ्लोएम क्या करता था? कंडक्शन ऑफ फूड। क्या करता था? Conduction of, conduction of food करता था। क्या करता था? कंडक्शन ऑफ फूड करता था। यहां तक बात समझ आ गई? कोई भी दिक्कत इस चीज का? चले आगे बढ़ सकते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं फिर, ठीक है। Transportation in animals, the body of an organism require nutrients. देख लो बच्चा लोग, अपन वही बोलता है जो सही होता है। That is your nutrients, oxygen to carry out various life processes. अब मान ये वेरियस लाइफ प्रोसेसेस क्या हैं? अब लाइफ प्रोसेसेस का मतलब है बेटा, तुमको इतना ध्यान रखो, जो भी तुम अपनी डेली लाइफ में एक्टिविटी करो, ईटिंग, वॉकिंग, ठीक है, फिर इसके बाद क्या करते हो तुम, सोना, खाना, पढ़ना, इन सब के लिए क्या चाहिए होती है? एनर्जी चाहिए होती है, ठीक है। सो कुछ ऐसे प्रोसेस होते हैं जो हमारी लाइफ को मेंटेन करने के लिए इम्पोर्टेंट होता है, उन प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं बेटा? लाइफ प्रोसेसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लाइफ प्रोसेसेस। जैसे, जैसे कि मूवमेंट हो गया, डाइजेशन हो गया, transportation हो गया, एक्सक्रीशन हो गया, ये सब क्या आपके लाइफ प्रोसेसेस हैं, ठीक है। Waste product produced during the various function inside the body also need to be transported and removed. तो ये काम होता है किसका? transportation का। और ये transportation करता कौन है भैया? कौन? हमारा ब्लड करता है। कौन करता है? ब्लड करता है। Therefore the term transport may be defined as a process. अब देख लो transportation इन एनिमल्स की डेफिनेशन कैसे लिखनी है, अगर पूछा what do you understand by the term transportation in animals, तो what you will write it, you will write it there the it is defined as a process in which a material is absorbed in one part or an organ of an organism, it's carried out to other parts in its body. That means in animal body these function are carried out by an internal transport system known as circulatory system. मतलब क्या हो गया transportation इन एनिमल्स का? We need to be it defined as there that there is a process in which a material is a need to be absorbed from one part of the body, right, and or the organ of an organism, it's carried out to the other part in its body. Means there will be an utilization of all the nutrients, of all oxygen which is basically travel inside the body. They need to be transported from one body part to another body part. The process is known as your transportation in animals. And in animal body, these functions are carried out internally. This process, that, that system is known as your circulatory system. That is known as your circulatory system. अब क्या किया? अरे ये तो छोटू सिंह है। हेलो राम राम छोटू सिंह, अच्छा लगा है छोटू सिंह? छोटू सिंह है ये, छोटू सिंह है, हाँ छोटू सिंह है ये। मगर छोटू सिंह का काम क्या है? छोटू सिंह का काम क्या है? खाना। अब भाई बट ये तो थोड़ा डाइट कॉन्शियस नहीं हो रहे हैं, है ना छोटू सिंह? तो भाई न्यूट्रिएंट्स अब ये सारे क्या है? फैट्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, प्रोटीन्स हैं, ये सब क्या है बेटा? ये सब न्यूट्रिएंट्स हैं। तो that need to be transport to all the part of the body, nutrients. Then हमारी बॉडी में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की क्यों रिक्वायरमेंट है? क्योंकि हमें एनर्जी चाहिए हर एक काम को करने के लिए। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हमें क्या चाहिए? हमें ऑक्सीजन चाहिए to perform, to perform other functions. और उसके लिए क्या चाहिए हमें? एनर्जी चाहिए। और एनर्जी के लिए सबसे ज्यादा क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए बेटा, ऑक्सीजन। और तो और हमारी बॉडी से जैसे ही हमें न्यूट्रिएंट्स मिले तो सेल्स भी तो कुछ वेस्टेज प्रोडक्ट बनाते हैं ना, जिसे हम क्या बोलते हैं? नाइट्रोजनस वेस्ट बोलते हैं। और हम उसे क्या बोलते हैं? नाइट्रोजनस वेस्ट बोलते हैं। नाइट्रोज-, नाइट्रोजनस वेस्ट बोलते हैं, ठीक है। That can be urea.
Ammonia and uric acid and uric acid. Done. अब अगर मैं बात करूं सर्कुलेटरी सिस्टम की, तो सर्कुलेटरी सिस्टम के तीन मेजर पार्ट थे, है ना। अपन फ्लो चार्ट में समझेगा क्योंकि अपन पढ़ चुका है, क्यों बच्चा लोग, अपन पढ़ चुका है ना, तो अपन तीन मेजर पार्ट में इसको समझेगा, ठीक है। हाँ बिल्कुल ठीक है। ये तीन मैम ट्रायंगल का है बनाए हो ताकि तुमको समझ आए अच्छे से, इसलिए बनाया है। Yes, first of all will study about blood, then blood vessels, blood vessels अपन तो इधर ही है, और तीसरा क्या पड़ेगा अपन, हार्ट, हार्ट पड़ेगा, ठीक है। ये तीन मेजर हम लोग क्या है, कंपोनेंट्स है, blood, blood vessels and heart. Done done. चलो आगे बढ़े। Circulatory system or the blood circulatory system is the main transport system in human's body, in human beings and animals. It makes food, water, oxygen and even some of the hormones. Also carries, carries the CO2 as well, right? So it makes the food, water and oxygen available to all the part of the body and helps to remove removing the waste material such as urea, CO2, etc. from outside, uh, to the outside the body, to outside the body. ठीक है, तो भाई कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या हो गए, ब्लड हो गया, देन ब्लड वेसल्स हो गए एंड हार्ट हो गया, ये हम पढ़ चुके हैं मैम। सो ये कुछ मुझे ब्लड की पिक्चर दिख रही है, है ना। ब्लड वेसल के अंदर क्या है, ब्लड फ्लो कर रहा है, मगर ये कुछ सेल्स दिख रहे हैं मुझे, है ना। ये कुछ लड़ने वड़ने से डिसलाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, ये क्या है, इन्हें हम क्या बोलते हैं, इन्हें हम बोलते हैं आरबीसीज। क्या बोलते हैं हम इन्हें, आरबीसीज बोलते हैं मैम, जिसे हम बोलते हैं red blood cells ma'am, red blood cells होते हैं ये। अब मैम इन आरबीसीज का काम क्या होता है ये भी हम आगे चल के देखेंगे यार, सब देखने वाले हैं, बस तुम इधर थोड़ा अच्छे से रहो, ठीक है, थोड़ा बस एक्साइटमेंट मेंटेन रखो।
ब्लड। अब ब्लड क्या होता है? इट इज अ फ्लूइड, ठीक है। ब्लड क्या है? It is a fluid matrix बोलेंगे हम, आगे जाके मैट्रिक्स देखेंगे, बट अभी के लिए तुम ये देखो कि इट इज अ फ्लूइड, एक ये फ्लूइड है that flows in blood vessels, जो कि ब्लड वेसल्स में फ्लो करता है। मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट है, जैसे लिए कार मेरे लिए मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट है, वैसे ही बॉडी में ब्लड मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट है। उनके पास आईफोन नहीं है बट उनके पास ब्लड है, ठीक है। ब्लड क्या करता है सबके पास जाके, अब आपने देखा होगा कुछ हमारे फैमिलीज में भी ऐसे लोग होते हैं जो सबसे बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं, है ना। जैसे आप हो, आप कभी एक्सट्रोवर्ट भी हो सकते हो। एक्सट्रोवर्ट का मतलब कि आप सबसे बात करते हो, है ना। तो ब्लड भी क्या करता है, बॉडी में सबका फ्रेंड है। क्या लिवर, क्या stomach, every part of the body, ठीक है, is a friend of blood. और ब्लड को भी हर कोई पसंद करता है, ठीक है। कहते हैं ना घर के लाडले जो सबको पसंद करते हैं वो भी सबको पसंद करते हैं, हैप्पी फैमिली टाइप्स, ठीक है। तो तुम ये याद रखो कि ब्लड सबका दोस्त है, सबका, जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं उन सबका ब्लड दोस्त है, ठीक। आगे चले तो it is red in colour. अब वो कैसा है? वो एक फ्लूइड है, रेड कलर का फ्लूइड है। रेड क्यों है वो भी हम देखेंगे। और it flows through a network of tubes in the whole body known as blood vessels. अब ये ऐसा नहीं है कि स्किन के अंदर भी चला जाता है, ये कहीं पे भी चला जाएगा, नहीं, ये सिर्फ ब्लड वेसल्स के अंदर ही फ्लो करेगा। ऐसा नहीं होता, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लोग सिर्फ अपनी फैमिली में एक्सट्रोवर्ट होते हैं मगर वो बाहर वालों के साथ टाइम लगाते हैं बात करने में, है ना, क्योंकि हमें बचपन से सिखाया है कि हमें नहीं बात करनी है किसी भी स्ट्रेंजर से, है ना, नहीं करते ना हम किसी स्ट्रेंजर से बात। सेम एज इट इज, हमारा जो ब्लड है वो सिर्फ ब्लड वेसल्स में ही फ्लो करता है। जैसे हम सिर्फ अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ ओपन है, वैसे ब्लड भी सिर्फ कहाँ फ्लो करता है, सिर्फ ब्लड वेसल्स के अंदर फ्लो करता है बेटा, ठीक है। Now blood is pumped to every part of the body by heart. Heart क्या है? जैसे तुमने सुना होगा मम्मी रोज सुबह उठ के क्या करती हैं, मोटर चला देती हैं। जिनके अपने घर होंगे उनमें तो मोटर या, अ, तुम्हारा वो एक सिस्टम होता है, किस, अ, किस सिस्टम, जैसे, अ, कोई मोटर का सिस्टम होता है, राइट, कोई पार्ट होता है कि भाई मोटर को चलाओ तो भाई नीचे से पानी, ground level water, ground water को भी खींचने के लिए there is are systems also, ठीक है। तो वो मम्मी मोटर ऑन कर देती है, वो पंप क्या करता है, पंप करता है, पानी को खींचता है और टंकी भर जाती है उससे, है ना। सेम एज इट इज काम होता है हमारे हार्ट का। हार्ट मोटर है।
हार्ट क्या करता है? पंप करता है ब्लड को, पंप को लेता है और उसको दूर फेंकता है ताकि पूरी बॉडी पार्ट्स में जाए। फोर्स लगाता है हार्ट, कहता है जाओ सबसे मिलकर आओ, सबकी प्रॉब्लम सुनकर आओ। तो भैया वो जाता है सबके पास, हाँ भाई ये न्यूट्रिएंट है, हाँ भाई ऑक्सीजन है, ये हार्मोन है, ठीक है। तो भैया सबके पास जाएगा और उसे भेजेगा कौन? हमारा दिल। हमारा दिल भेजता है, हार्ट, क्यूट क्यूट हार्ट है ना। ये हार्ट नहीं होता है, ये तो वैसा वाला हार्ट है, है ना। हमारा वाला हार्ट कुछ इस टाइप का होता है। हमारी फीस्ट जितना हमारा हार्ट होता है बेटा, हमारी फीस्ट जितना, मेरा इतना सही आता है हार्ट है, मेरा तो इतना हार्ट है। तो अब अपना फीस्ट बनाओ और देखो सबका कितना हार्ट है, कितना बड़ा हार्ट है, है ना। वैसे मेरा हार्ट बहुत बड़ा है because I love you kids, ठीक है। मुझे तुम लोग बहुत पसंद हो, बहुत ज़्यादा। चलो आगे बढ़ते हैं, बस बहुत हो गया, ठीक। अब ब्लड के पास बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है। कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं? प्लाज्मा होता है, रेड ब्लड सेल्स होते हैं, डब्ल्यू बी सीज होते हैं, प्लेटलेट्स होते हैं, ठीक है। अब मैम आपने तो बताया नहीं, चलो ज़रा इसका एक फ्लो चार्ट बना लेते हैं फिर अपन। फ्लो चार्ट बना ले। हाँ भैया मैम बनाना इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स आ रहे हैं, है ना। एग्जाम टिप्स भी दी मैंने, और नेक्स्ट मैं बताऊंगी कि टाइम टेबल कैसे मैनेज करना है, ठीक है। तो भाई ब्लड का हम अगर हम फ्लो चार्ट बनाए, है ना, मैम आपने ब्लैंक्स तो बना दिए, अब इन ब्लैंक्स में लिखना क्या है ये भी तो बताओ। बस अभी बता रही हूँ, थोड़ा सब्र करो, ठीक है। तो ब्लड के अंदर मेनली क्या होता है? प्लाज्मा होता है बेटा। क्या होता है? प्लाज्मा होता है। और किससे बना होता है? सेल्स से बना होता है। अब ये सेल्स कौन कौन से हैं? RBCs, then WBCs, then then platelets, then platelets. तो ये तो हो गए कंपोनेंट्स। ये क्या हो गए? कंपोनेंट्स। अब प्लाज्मा क्या है बेटा? Plasma is a fluid, straw coloured fluid. अब यहाँ पे हम लोग क्या लिख लेते हैं? प्लाज्मा के बारे में लिख लेते हैं। प्लाज्मा क्या है? It is a straw coloured fluid. ये कैसा है? स्ट्रॉ कलर्ड का फ्लूइड होता है, येलो कलर का स्ट्रॉ कलर्ड फ्लूइड है। That contain salt and consist of 98% of water से बना होता है ये। Salts, water, then, then there are some albumins, albumins हो गए, फिब्रिनोजन हो गए, ये सारे क्या हैं? ये सारे कंपोनेंट्स हैं किसके? प्लाज्मा के, ठीक है। तो भाई प्लाज्मा क्या है? That is a liquid while RBCs platelets that float in it. Plasma के अंदर ये सेल्स कंपोनेंट्स क्या करते हैं? फ्लो करते हैं। क्या करते हैं? फ्लो करते हैं। ये बात समझ आ गई? और भी कोई डाउट? चले आगे बढ़े। बट अब आगे क्या है? आरबीसीज क्या है? आरबीसीज की अगर मैं बात करूं तो that carries, that is an, इनके पास नो न्यूक्लियस, इनके पास न्यूक्लियस नहीं होता है। पहली बात क्या है? इनके पास न्यूक्लियस नहीं है बेटा, नो न्यूक्लियस, नो न्यूक्लियस। और क्या है इनके पास? इनके पास एक पिगमेंट है जिसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं। क्या बोलते हैं? हीमोग्लोबिन। और ये क्या कैरी करते हैं? ये कैरी करते हैं ऑक्सीजन, दे कैरी ऑक्सीजन, ठीक है। डब्ल्यूबीसीज क्या है? जैसे हमारी मूवीज में फाइटर होते हैं ना, ऐसा कि जो हमारे को प्रोटेक्ट करते हैं, और हमारे फाइटर्स, कंट्री के फाइटर्स कौन है? द आर्मी पीपल, है ना। They are, they really work hard. वो हमें क्या करते हैं? दूसरी कंट्री से या बेसिकली वो क्या कर रहे हैं, पूरी कंट्री को बॉर्डर्स में क्या कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं हमें, है ना। Same as it is W B Cs क्या है, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, that is they are the fighting cells, they kill pathogens, they kill pathogens, ठीक है। प्लेटलेट्स क्या है, जैसे ही सपोज हम गिर गए, हम तो गिरते ही रहते हैं, साइकिल चला के गिर गए, है ना, या खेलते खेलते गिर गए और ऐसा क्या हुआ, ब्लड निकल गया, है ना, मगर क्लॉटिंग भी होती है, है ना, कुछ टाइम के बाद वो ब्लड रुक जाता है। अब वो किसकी वजह से रुकता है, वो प्लेटलेट्स की वजह से रुकता है, है ना, किसकी वजह से रुकता है, प्लेटलेट्स की वजह से। तो ये क्या काम करता है, ब्लड क्लॉटिंग। क्या करता है बेटा, ब्लड क्लॉटिंग करता है। फ्लो चार्ट समझ आ गया, कोई भी डाउट है इसमें? किल पैथोजेंस थोड़ा अच्छे से ऑल कर देते हैं। They are the fighting cells, they kill kills pathogens, they kill pathogens बेटा, दे किल्स पैथोजन। समझ आ गया, कोई भी डाउट? आगे बढ़े। अब क्या किया मैंने, एक मशीन में एक अपना बॉडी फ्लूइड, मतलब जब मेरा पास जो ब्लड था वो मैंने एक एक सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में डाल दिया, ठीक है, सेंट्रीफ्यूज होने, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगेशन में डाल दिया। एक मशीन होती है सर जो गोल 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 घुमाती है, ठीक है। तो आगे जाके तुम पढ़ोगे फिजिक्स में तो कुछ ज़्यादा ही पढ़ोगे, centrifugation, centripetal force, centrifugal force, ये सब तुम फोर्सेस पढ़ोगे आगे, ठीक है। अभी अपन जो पढ़ने वो देख लेते हैं, ठीक है। तो भाई सेंट्रीफ्यूग ब्लड, जैसी वो मशीन गोल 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 करके ऐसे खड़ी हो गई, तो अब उसमें अब ये देखते हैं कि कैसे दिख रहा है। एक येलो पोर्शन दिखेगा और एक रेड पोर्शन दिखेगा। इस रेड पोर्शन में क्या क्या है? इस रेड पोर्शन में तीन चीजें हैं जिसे हम बोलते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं डब्ल्यू बी सीज, इन्हें हम बोलते हैं डब्ल्यू बी सीज, इन्हें हम बोलते हैं प्लेटलेट्स और इन्हें हम बोलते हैं आर बी सीज। इस वाले पोर्शन में है, ठीक है। और ये क्या है? ये आपका प्लाज्मा है। प्लाज्मा में क्या क्या कैरी करते हैं भाई ये लोग? ये लोग करते हैं न्यूट्रिएंट्स कैरी करते हैं, ठीक है। क्या कैरी करते हैं ये? न्यूट्रिएंट्स कैरी करते हैं।
न्यूट्रिएंट्स कैरी करते हैं, ये प्रोटीन्स कैरी करते हैं, ठीक है। ये चीज़ें न्यूट्रिएंट्स में ऑब्वियसली प्रोटीन्स हो गए, है ना, कुछ हार्मोन्स कैरी करते हैं, ठीक है, कुछ हार्मोन्स कैरी करते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, देखो क्या क्या हुआ। Plasma, white blood cells, platelets 4% और सबसे ज्यादा सेल्स कौन से होते हैं? डब, अ, वाई-, अ, रेड ब्लड सेल्स। अब रेड ब्लड सेल्स क्यों होते हैं? क्योंकि वो उनका काम ज्यादा क्यों है? क्योंकि वो क्या कैरी कर रहे हैं? वो ऑक्सीजन कैरी कर रहे हैं, ठीक है। समझ आ गया? कोई भी डाउट? आगे बढ़े ना। It is a sticky fluid, it is a straw coloured fluid बेटा, ठीक है। जो प्लाज्मा है वो एक स्ट्रॉ कलर्ड फ्लूइड है which is pale yellow and it contain 90% of water and three percent, 3.5% of common salts, salts भी प्रेजेंट होते हैं। It contains dissolve substances such as digested food, waste product and carry them from one part to the another part of the body, ठीक है। ये हम पढ़ चुके हैं। आरबीसीज के बारे में एक रैप अप कर लेते हैं, ठीक है, कि आरबीसीज क्या है। RBCs are red in colour due to presence of the pigment. अब देखो जो आरबीसीज के अंदर जो लाल कलर है ना, वो हमारा एक पिगमेंट है जिसका नाम क्या है? हीमोग्लोबिन। अब वो जो हीमोग्लोबिन पिगमेंट है ना बेटा, दैट इज इम्पॉर्टेंट, क्योंकि वो जो हीमोग्लोबिन पिगमेंट है वो ऑक्सीजन के साथ दोस्ती कर लेती है और ऑक्सीजन के साथ दोस्ती करके वो पूरी ब्लड स्ट्रीम में फ्लो करती है, जिसे हम ऑक्सी हीमोग्लोबिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑक्सी हीमोग्लोबिन बोलते हैं। Haemoglobin is red colour protein, is a red coloured protein that bind with oxygen and transport oxygen to all the part of the body, ठीक है, ultimately to all the cells. It is, it is the presence of hemoglobin which makes the blood red in color, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। White blood cells क्या है? The blood, the WBCs are the fighting against the pathogens. अब पैथोजेंस क्या करते हैं? डिशम डिशम आते हैं वो हमारी बॉडी में तबाही मचाने, और तो और, और ये वाइट ब्लड सेल्स का क्या काम होता है? इन्हें रोकना, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करना। और इसी फाइट के चलते हमारी बॉडी का टेम्परेचर क्या हो जाता है? राइज हो जाता है। इसलिए हमें क्या होता है? हाई फीवर आता है। अब समझ आया हमारी बॉडी में फीवर कैसे होता है? ऐसे ही होता है क्योंकि हमारी बॉडी में हमारे जो वाइट ब्लड सेल्स होते हैं वो लड़ रहे होते हैं किससे? पैथोजन से, ठीक है। अब white blood cell eaten up the germs like bacteria that causes diseases. Also WBCs makes antibodies. WBCs antibodies बना लेती हैं, मतलब आर्मी खड़ा कर देती है हमारे सामने और कहते हैं नहीं हम अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट करेंगे, है ना।
तो दैट मेक्स एन एंटीबॉडीज, ठीक है, that fight against the infection, that fight against the infection. आगे बढ़े, प्लेटलेट्स क्या है? Platelets are not the true cells, ये ट्रू सेल्स नहीं होते, ये क्या है? फ्रैगमेंट्स हैं। क्या है ये? फ्रैगमेंट्स है। They are the small irregular tiny fragments of specialised cells. एक स्पेशलाइज सेल के सिर्फ फ्रैगमेंट्स होते हैं and formed in the bone marrow में बनते हैं। बोन मैरो क्या है? जो लॉन्ग लॉन्ग बोन्स होती है ना, उनके अंदर ना बोन मैरो होता है जो कि वाइट ब्लड सेल्स या रेड ब्लड सेल्स को बनाता है। जैसे कि लॉन्ग बोन्स कौन सी हमारी? थाई बोन है ना, क्या बोलते हैं हम उन्हें? Thigh bone. Now they are colourless, they are colourless and help in clotting of, and help in clotting of a blood in a cut or a wound. These are colorless and help in the clotting of blood or cut in a wound, right? आगे बढ़े, ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं, ठीक है। Now, if a cut or wound is made, the blood start flowing. अब जैसे ही ब्लड क्या हुआ, कट, मतलब एक कट लगा और ब्लड क्या कर दिया, फ्लो करने लगा। After some time the platelets plug the cut, मतलब प्लेटलेट्स सारे इकट्ठे हो जाएँगे और उस जगह को क्या करेंगे, टेम्परेरीली क्या कर देंगे, कवर्ड कर देंगे ताकि और ब्लड ना निकले, ताकि और ब्लड ना निकले। And bleeding stop due to formation of red dark colour की, आपने देखा होगा जैसे कट होता है तो रेड डार्क कलर की ना एक पपड़ी सी बन जाती है, है ना, that is known as haemostatic plug. अब आप आगे जाके पढ़ोगे मैम ये हीमोस्टैटिक प्लग क्या है, ठीक है, आप ये सब जो it is a plug like, मतलब it is a covering like temporary covering होती है ताकि ब्लड ना निकले वहाँ से, ठीक है। If the platelets are not present in the blood, the blood will flow from the cut, will not stop and causes excess loss of blood. अब अगर ब्लड, अगर प्लेटलेट्स नहीं होंगे तो ब्लड तो निकलता ही रहेगा, और अगर ब्लड निकल गया तो ऑक्सीजन कैसे मिलेगी बॉडी को? अल्टीमेटली बॉडी क्या कर जाएगी, फैटल हो जाएगी एंड पर्सन में कॉज डेथ ऑल्सो। पर्सन क्या कर जाएगा बेचारा, सीधा दे कैन कॉज डेथ। तो इसलिए एक्सेसिव ब्लीडिंग नहीं होनी चाहिए। हम सीरियल में देखते हैं ना, खून ज़्यादा बहने के कारण, मम्मी देखते हैं ना सीरियल, खून ज़्यादा बहने के कारण वो नहीं रहे, ऐसे करके देखती है ना। तो बेसिकली जब एक्सेस ब्लड लॉस हो जाता है तो बॉडी क्यों, क्योंकि ब्लड के पास ही सब कुछ है, न्यूट्रिएंट्स है, ऑक्सीजन है। अगर ब्लड फ्लो होता रहेगा तो बॉडी क्या हो जाएगी, ऑक्सीजन डेफिशिएंट हो जाएगी, और अगर बॉडी ऑक्सीजन डेफिशिएंट हो गई तो ऑर्गन वर्क नहीं करेंगे। ठीक है, समझ आ गया? आगे बढ़ सकते हैं, फंक्शन ऑफ ब्लड पे चलते हैं। भैया अब ये फंक्शन क्या है ब्लड का वो भी देख लेते हैं एक बार। It transport substances like digested food from the small intestine to the other part of the body. Done. It carries water to all the part of the body, water भी कैरी करता है। It carries oxygen and CO2 during circulation. It carries weight product, waste product like urea from liver to kidney for excretion. अब मेटाबॉलिक में जो तुम्हें नाइट्रोजनस वेस्ट बता रही थी, यूरिया, अमोनिया, ठीक है, अब हमारी बॉडी में क्या बनता है, यूरिया और यूरिक एसिड, ठीक है। एक्सक्रीशन और जो किससे निकलता है, किसके थ्रू निकलता है, यूरिन के थ्रू निकलता है बॉडी से। It protects the body from diseases. क्यों? क्योंकि उनके पास क्या है, डब्ल्यू बी सीज है। तो ये चीज समझ आ गई? हाँ ma'am, we are all intelligence. हाँ चले फिर टाटा टाटा करें, आज के लिए इतना ही था। हाँ नेक्स्ट क्लास में आएगा अपन बाकी की plants में कैसी होती है transportation, ठीक। तब तक के लिए आप लोग सेफ रहो, अच्छे रहो, ठीक है, घर में रहो, अच्छी पढ़ाई करो, काम रखो, अपने आप को शांत रखो, ठीक है, और गेम भी खेलते रहो थोड़ा थोड़ा। चलें, तब तक के लिए बाय बाय।